बच्चों के छोटे बेडरूम को गलती से बनाया गया है, जिसमें बच्चे के बेडरूम की लंबाई तीन मीटर है और बिस्तर यहाँ पर रखा गया है, जिसे कपड़े की अलमारी और डेस्क को रखने के लिए कोई एरिया नहीं होता है। हालाँकि होमवर्क को तेज़ी से करने की तैयारी में बेटी घर लौटी है और वह सीधे बिस्तर पर पढ़ाई करने के लिए जाती है। इसलिए बाप ने यह देखकर इस यूजलेस बिस्तर को तोड़ने का डिसीज़न लिया है। उसके बाद सबसे पहले उन्होंने दो सौ रुपए का बेड फ्रेम खरीदा और हम इसमें एक लकड़ी का बोर्ड लगाएँगे, जिसे बिस्तर के लिए एक बेड फ्रेम के रूप में लगाया गया है और बिस्तर के नीचे तीन खींचने वाले कपड़े की अलमारी थी, जिसमें से बाहर निकलकर अक्सर पहने जाने वाले कपड़े थे और पास के लकड़ी के बक्सों को लेंगे, जिसमें बच्चे के इनरवियर रखी जा सकती है और सीधे ऊपर के एरिया में कपड़े की अलमारी बनाएँगे, जिसमें कपड़े रखने का एरिया होता है। साइड में बच्चे के पसंदीदा फर्जी खिलौने को रखी जा सकती है और खिड़की के पास एक हंगिंग डेस्क बनाएँगे, जिसमें विभिन्न पढ़ने की सामान रखी जा सकती है। साथ ही साइड के दीवार में एक छोटी सी बुक शेल्फ बनाएँगे। अब बच्चे के पास एक बेहतर स्टडी एरिया है। अंत में इस शानदार स्टडी रूम के नजारे को देखो। पूरे देश में बच्चों के छोटे बेडरूम को गलती से बनाया गया है, जिसमें बच्चे के बेडरूम की लंबाई तीन मीटर है और बिस्तर यहाँ पर रखा गया है, जिसे कपड़े की अलमारी और डेस्क को रखने के लिए कोई एरिया नहीं होता है। हालाँकि।